हेले दोस्तो आप सभी का मेरे चैनल ममता की लाइक में स्वागत है दोस्तो देखिए इस तीन पार्ट को मैंने इस दो पार्ट से जोड़ा है ये मैंने आपको बताया था ये मैंने कर लिया है और अब ये देखिए थ्वासाद जब ये भारी होता जाता तो इसको थ्वासाद संभालना पड़ता है अब यहां वाला ये वाला पार्ट अब हम जब बनाएंगे यह तीनों अलग-अलग थे इसको जोडने के लिए हम लोगों ने यह पीस बनाए पहले मैंने यह बनाया फिर यह बनाया यह जो मैं बना रही हूँ मैंने इसको 49 फंदे का बनाया है आप चाहे तो छुटो छुटा 15, 19, 17 जो भी आपको जैसा आपके पास उन हो उस हिसाब से भी आप इसको बना सकती है तो मैं एक पीस यहां बना लूँगी दो यहां और एक यहां तो एक मेरा अच्छा कासे स्क्वार पीस तयार हो जाएगा तो मुझे बहुत बड़ा नहीं बनाना है एक आसन की तरह से छोटो सा बन जाएगा तो आपको अगर और बड़ा बनाना है तो यह पीस आप और बढ़ा दीजिए सेंटर पीस और बढ़ा दीजिए तो कि इसके हम उपर बना रहे हैं और फिर इसके हम नीचे बनाएंगे अब देखिए यहां का यह जो हमने फंदा उठाया था एक तरफ जादा एक तरफ कम करके हमने इसको उठा लिया अब यह जो हमारा बना है देखिए यह हमारा सेंटर में है तो अब इसमें जब हम जो फंदे उठाएंगे 24 यहां उठाएंगे 24 यहां उठाएंगे एक बीच वाला फंदा जो हमारा है वो हम यहां उठाएंगे ताकि हमारा यह बीच वाला सेंटर वाला केबल जा रहा है वो इसी के ऊपर से जाए तो अब इसके लिए यही प्रोसेस है कि हम यहां से यहां यह जो हमने बिनाई किया 24 उठाए, एक सेंटर में उठाएंगे, फिर 24 यह उठाएंगे, और जब अब हम खटाना शुरू करेंगे, तो यहां से लेके उठाएंगे, तो चलिए अब इसको भी उठा लेते हैं, इसको मैं ब्लैक से उठा रही हूँ, यह द केबल वहाँ पर फंदा हम अगर उठाएंगे तो मेरा फंदा जादा उठेगा यह देखिए एक यह दो और अगर एक आद फंदा अधिक कम होता है तो आप उसको बिनते समय घटा बढ़ा सकती है ताकि आपका जो स्क्वार पिस यह बन रहा है वह इक्वल बने देखिए यह इसी तरीके से अब इधर पहले में 24 उठा लेती हूँ देखे चार हो गया और यह वाला जो उन है इसको आप ऐसे फसाती जाए तो बाद में आपको इसको सुई से फसाने की या क्रोश्या से फसाने की जरुरत नहीं पड़ेगी यह हम साथ के साथ इसमें फसाते चले जाए तो हमारा यह एक काम भी खतम हो जाएगा बाद में कुछ ज़्यादा करने की जरुत नहीं पड़ेगी और फिर जब यह सारे स्कुएर पेस बन के तयार हो जाएंगे तो हम इसका बॉर्डर बनाएंगे बॉर्डर मैं क्रोश्या से आपको बता दूंगी कि कैसे बनेगा तो इस तरीके से देखें यह में फंदे उठा रही हूँ अब यह मैं पूरे फंदे ईठा लूँ और यह देखें मेरा फिर्स्ट चला है अब दिखिए ये मेरे 22 हो चुके हैं 23 और ये 24 ये मैंने 24 फंदे यहां उठा ली है और ये जो हमारी जो हमने फर्स्ट यहां पे उतारा था यहां उसी के एकदम नीचे यहां पे ऐसे करेंगे और एक फंदा हम ये सेंटर में उठा लेंगे अब बाकी का 24 हम इस साइट इसको भी आप ऐसे फसाती चली जाएए ये देखिए एक और ये ये जो दोनों टुकड़े हैं आप दोनों को फसा सकती है ये इस तरीके से ऐसे दो ये देखिए तीन चार इसी तरीके से इधर भी हम 24 फंदे उठा लेंगे देखिए इस तरीके से मैंने टोटल 49 फंदे उठा लिए 24 इन दोनों ब्लॉक पे और एक ये एकदम देखिए ये एकदम एक ये सेंटर पे ये ब्लाक वाले पे इसकी बिबिनाई हम सेम करेंगे पहला फंदा उतार के फिर सारे फंदों को यहां पे हम सीधा बिन लेंगे और नेक्स सलाई पे जब हम आएंगे क्योंकि ये हमारी उल्टी सलाई है तो इसको हम टोटल सीधा बिन लेंगे और नेक्स सलाई पे जब हम आएंगे तो फिर हम जैसे हमने फर्स्ट ब्लॉक बनाना शुरू किया था इसका स्क्वार पिस उसी तरीके से इसको हम बना लेंगे इसको देखिए ऐसे बस सिंपल बिनना है और इसके बाद फिर वही 23 फंदे बिनने के बाद सेंटर को लेते हुए इन दो फंदो को लेते हुए ये मैं आपको बिनके अभी दिखा देती हूँ इसको हम पहले में ये इतना बिन लो आप देखिए अब नॉर्मल जैसे हम अप चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यार, बार, तेर, चौदर, पंदर, सोल, सत्र, अठार, उननिस, बीस, एक्किस, बाईस और ये देखिए तेज़ अब ये देखिए तेज़ अब ये इस इस सेंटर की एक पहले हमारा फंदा है तो इसको हम ऐसे उठाएंगे और फिर ये वाला हम बीनेंगे और इसके उपर से इसको हम ऐसे क्रॉस करा देंगे ये देखिए फिर अपनी बाके भी नई वैसा about में उल्टे तरप से उसको उतार लेंगे और फिर सिधे तरप से हम इ यह बना लेती हूँ, यह देखिए, इस तरीके से हमारा ये, अगर आप मान के चलिए, तो एक हमारा ये सीधा पीस यहां तयार हो गया, एक यहां तयार हो गया, अब इसके नीचे हम दो बनाएंगे, एक यहां पे बनाएंगे, यही सेम चीज़, दो वाइट और एक ब्लैक, तो ये 3x3 square piece का एक हमारा square बड़ा सा तयार हो जाएगा, अब ये देखिए, यहां पे जो है, यहां ये जब हम white piece जोड़ेंगे, तो यहां पे equal आप नहीं करेंगी, क्योंकि यहां पे यह जोड़ गया है, तो एक यहां पे हम center वाले में center piece लेंगे, जैसे मैंने ये last वाला जोड़ा है, क्योंकि अब ये अलग-अलग नहीं है, तो आप 24 यहां उठाएंगी, 24 यहां उठाएंगी और एक center में उठाएंगी, और यहां पे क्योंकि हमने ये फंदे डाले हुए हैं, तो आपको इसके बीद बीच में से जो ये hole दिख रहा है, इसमें से आपको ये फं और एक black और कर देंगे, तो ये मेरा total 3 by 3 square piece का एक बड़ा square piece तयार हो जाएगा, तो ये इतना करने के बाद देखें, ये ऐसे एक ये सीधा इधर हो जाएगा, ये हो जाएगा, जब ऐसे हम कर लेंगे, तो ये हमारा एक square piece ऐसे तयार हो जाएगा, तो अब इसको भी आप ब ब्लैंकेट बनाना है तो आप इसको और लियर इधर बढ़ाईए तो छान लियर इधर बढ़ाईए एक मतब ब्लैंकेट बेवी ब्लैंकेट का शेप आ जाए कर यह मेरा तेन है तो आप यह माननके चलिए कि 5 x 6 का इधर 5 रखिए और इधर 6 रखिए एक छोटा सा ब्लैंकेट या आप जितना बड़ा बनाना चाहें तो आपका ब्लैंकेट तैयार हो जाएगा तो यह देखिए मुझे उमीद है कि यह चीद आपको जरूर पसंद आएगी मैंने यह इसलिए देखिए अब यहां से ऐसे यह जा रहा तो यह साथ में मिलता हुआ चला जाएगा इसको आप जब वाइट वाला बनेगा तो ज्यादा बेहतर समझ में आएगा तो अब हम नीचे जब बनाएंगे इधर का जब हम बनाएंगे तो अब हम नीचे की तरफ फंदा यहां से उठा के यहां तक बनाएंगे और एक सेंटर में ले लेंगे इसलिए मैंने आज इसको फिर से बना के आपको बता दिया है और अब इसके बाद इसका बॉर्डर नेक्स वीडियो में मुझे उमीद है कि आपको ये जरूर पसंद आया होगा अगर अपको ये पसंद आया तो लाइक जरूर करिएगा अपने दोस्तों में सेयर करिएगा और अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिए मैं ऐसे ही अलग-अलग डिजाइन आपको बताती रहूंगी मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई